नमस्ते दोस्तों KADrecipes में आपका स्वागत है। आज मैं बना रही हूँ इडली और दो तरह की चटनी। ये दो तरह की चटनी बनाएँगे तो इडली के फ़ैन बन जाएँगे आप। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही टेस्टी लगती है ये दोनों चटनियाँ इडली के साथ, बहुत ही स्वादिष्ट लगती हैं। और इडली खाते हैं लेकिन उसके साथ चटनी परोसी गई अच्छी नहीं होती, तो हमें इडली भी इतनी टेस्टी नहीं लगती है। तो मैं यहाँ पे प्याज टमाटर की एक चटनी बना रही हूँ, एक नारियल की बना रही हूँ। यहाँ पे मैंने इडली बनाने के लिए इडली का बैटर ले लिया। आप देख सकते हो कितना बढ़िया बैटर है हमारा, बहुत ही बढ़िया फूल चुका है। तो मैंने यहाँ पे रात को एक कटोरी उड़द दाल और एक कटोरी चावल को मैंने धुल के अच्छे से मैंने इसको रख दिया था। सुबह मैंने इसको पीस लिया था और पीसने के बाद मैं शाम को अभी इडली बना रही हूँ इसकी। तो इस तरह से आपका बैटर बहुत ही बढ़िया तरीके से फूल जाएगा। कभी-कभी ये होता है कि गर्मी के मौसम में जल्दी ही बैटर फूल जाता है और ठंडी के मौसम में इतना जल्दी नहीं फूलता है। तो आप उसी तरह से यहाँ पे बैटर बना लो। तो ये मेरा बहुत ही बढ़िया बन चुका था बैटर और मैं ये हमेशा एक कटोरी इडली चावल लेती हूँ तो बहुत ही सॉफ्ट इडली बनती है यहाँ पे मेरी। और आपको यहाँ पे जितनी इडली बनानी है उतना बैटर एक बर्तन में निकाल दो, क्योंकि पूरे के अंदर आप सोडा बिल्कुल मत डालो, नहीं तो वो बैटर आपका ख़राब हो जाएगा और तुरंत की तुरंत इडली बना लेनी है आपको वो वाली भी। इसीलिए मैं एक बर्तन में निकाल दिया है। अब मैं यहाँ पे एक इडली का स्टैंड ले रही हूँ। इसके अंदर हम यहाँ ऑयल डाल देंगे और ऑयल पूरी तरफ से अच्छे से चिपक जाए ऐसे डालना है, नहीं तो फिर आपकी इडलियाँ निकलेगी नहीं। तो आपको यहाँ पे ज़रूर ऑयल डालना है, इस बात का खास ध्यान रखें। और आपको यहाँ पे ऑयल वाली नहीं खाना चाहते तो आप यहाँ पे एक सूती का कपड़ा आता है तो उसके वो नीचे रख के उसके ऊपर बैटर रख दोगे तो आपकी इडली तभी भी अच्छे से निकल जाएगी। तो अब मैं यहाँ पे बैटर के अंदर एक इतना सा सोडा डाल रही हूँ। आप यहाँ पे इनो भी थोड़ा सा डाल सकते हो। मैं नमक डाल रही हूँ एक चम्मच के हिसाब से यहाँ पे। अब हम अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पे आपको बैटर इडली का इसी तरह का चाहिए। आप जब डोसा बनाते हो तो थोड़ा पतला चाहिए, लेकिन इडली में हमें इसी तरह का बैटर चाहिए। तो अब हम इसके अंदर डाल देंगे। हमने सोडा डाला है तो हमें तुरंत तुरंत ही ये चीज़ कर लेनी है। तो यहाँ पे मैं इसी तरह से सारे के अंदर डाल दूंगी।
तो इस तरह से मैंने डाल दिया है सबके अंदर। अब हम ये आपस में जॉइंट कर लेंगे, उसके बाद हम इस तरह से लगा के यहाँ पे मैंने एक बर्तन के अंदर गर्म पानी बॉईल करने के लिए रख दिया है। तो यहाँ पे मैंने एक पतीला लिया है, इसके अंदर ही मैं इडली बनाती हूँ। तो यहाँ पे मैंने बॉईल करने के लिए रख दिया था। अब हम इसके अंदर इडली जो रखी थी वो वाला स्टैंड रख देंगे और ढक्कन लगा देंगे यहाँ पे। आपको यहाँ पे अच्छे से ढक्कन लगा देना है, बिल्कुल भी हवा इसके अंदर से निकलनी नहीं चाहिए। तो यहाँ पे 10 मिनट के बाद मैं ढक्कन खोल रही हूँ तो आप देख सकते हो हमारी इडली कितनी बढ़िया बनके फूल चुकी है और ये छुरी हमारी एकदम साफ निकली है, मतलब कि ये इडली हमारी परफेक्ट बन चुकी है। जो चिपक रही है आपको तो आपको फिर से इसको दो मिनट के लिए इसको कुक करना है, लेकिन ये यहाँ पे बढ़िया बन चुकी थी। अब हम इसके दो मिनट के लिए ठंडा होने के बाद हम इसके इस तरह से निकाल देंगे इडली को। अब इस तरह से हम सारी इडली को निकाल देंगे। तो आप देख सकते हो हमारी इडली कितनी बढ़िया सॉफ्ट बनके तैयार हुई है। इस तरह से आप एक कटोरी चावल और एक कटोरी दाल लोगे तो बहुत बढ़िया इडली बनेगी आपकी, बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी यहाँ पे। अब हम यहाँ पे प्याज और टमाटर की जो दो चटनियाँ बनानी है वो हम बना लेंगे। तो यहाँ पे मैं पहले नारियल नारियल की बना रही हूँ चटनी। तो मैं यहाँ यहाँ पे नारियल ले लिया है, मैंने सूखा वाला नारियल लिया है, इसका ऊपर का हिस्सा निकाल दिया है। आप यहाँ पे फ्रेश ताज़ा नारियल भी ले सकते हो। तो मैंने इस तरह से कटिंग कर ली है और यहाँ पे मैंने दो चम्मच मूंगफली ली है। मूंगफली को मैंने रोस्ट करके ले लिया था। आप यहाँ मार्केट में भी रोस्टेड मिलती है, वो वाली भी ले सकते हो। मैंने इसको भून के वो वाली ली थी। अब हम एक कढ़ाई के अंदर ऑयल डालेंगे और ऑयल डालने के बाद मैं यहाँ पे एक चम्मच चना दाल डालूँगी और एक चम्मच उड़द दाल डालेंगे हम। तो मैं ये दो दालें डाल दूँगी और पाँच छः कली लहसुन की डाल देंगे। आप यहाँ पे दो हरी मिर्च भी ऐड कर सकते हो, जिससे इसकी आपके चटनी थोड़ी स्पाइसी यहाँ बनेगी। तो अब हम ये तड़का बनाया है, वो हम इसके अंदर डाल देंगे।
तो मैंने यहाँ पे सारा ही तड़का डाल दिया है। अब हम यहाँ पे थोड़ा सा प्याज डाल देंगे, जिससे ये चटनी और भी टेस्टी बनती है। तो आप प्याज ज़रूर डालें इसके अंदर, बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी आपकी चटनी। और ये है इमली, मैंने भिगो के रखी थी गर्म पानी के अंदर, पाँच मिनट पहले ही भिगोई है मैंने। तो ये हम थोड़ी सी इमली डालेंगे यहाँ पे, एक चम्मच जितनी। अब हम यहाँ पे नमक डाल देंगे। अब थोड़ा सा पानी डाल के हम इसको पीस लेंगे मिक्सी के अंदर। तो यहाँ पे मेरी चटनी मैंने पीसी है, लेकिन अभी भी मुझे गाढ़ी लग रही है तो मैं थोड़ा पानी और डाल दूँगी। और आपको किस हिसाब से चाहिए उस हिसाब से पतली या गाढ़ी आप बना सकते हो यहाँ पे इडली की चटनी। अब मैंने फिर से ही पीस लिया है, आप देख सकते हो कितनी बढ़िया लग रही है हमारी चटनी। बस मैं उसी तरीके से बनाती हूँ इडली की चटनी। अब हम इसको और भी टेस्टी बनाने के लिए इसका ऊपर का तड़का करेंगे, जिससे कि ये दो गुना टेस्टी और चटनी बन जाएगी। तो यहाँ पे मैं ये सारी चीज़ें ले रही हूँ, सूखी लाल मिर्च ले रही हूँ मैं यहाँ पे, तीन ले ली है मैंने, कड़ी पत्ता और हींग और सरसों दाना। यहाँ पे इडली की चटनी में ये सूखी लाल मिर्च, हींग और कड़ी पत्ता तो ज़रूर ही डालो, बहुत ही अच्छा लगता है। अब एक कढ़ाई के अंदर मैंने एक चम्मच ऑयल डाल दिया है, इसके अंदर एक चम्मच सरसों दाना डाल देंगे, सूखी लाल मिर्च डाल देंगे, कड़ी पत्ता डाल देंगे और हींग डाल देंगे और ये तड़का हम इडली के ऊपर डाल देंगे। बहुत ही टेस्टी लगती है ये वाली चटनी, ज़रूर बना के ट्राई कीजिए आप ये वाली चटनी। अब हम यहाँ पे प्याज और टमाटर वाली चटनी बना लेंगे। तो यहाँ पे मैंने दो प्याज ले लिए हैं, दो टमाटर ले लिए, छोटे-छोटे थे इसलिए मैंने दो दो लिए, आप एक एक भी ले सकते हो यहाँ पे। यहाँ पे मैंने सात से आठ सूखी लाल मिर्च ले ली है और पाँच से छः लहसुन की कलियाँ और दो मैंने अदरक के टुकड़े ले लिए। आप सूखी वाली लाल मिर्च की जगह हरी वाली भी डाल सकते हो यहाँ पे। अब मैं कढ़ाई ले लूँगी, इसके अंदर हम ऑयल डाल देंगे और ऑयल डालने के बाद हम पहले सूखी लाल मिर्च, अदरक और लहसुन डाल देंगे। इसके बाद हम यहाँ पे प्याज डाल देंगे।
और यहाँ पे हम टमाटर डाल देंगे। ये चटनी बहुत ही स्पाइसी बनती है और बहुत ही टेस्टी बनती है। ज़रूर बना के ट्राई कीजिए ये वाली चटनी। इडली के साथ तो मज़ा ही आ जाएगा। अब मैं यहाँ पे एक चम्मच नमक डाल दूँगी, जिससे कि क्या हमारे प्याज टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो जाए यहाँ पे। और हमें यहाँ पे बहुत ही अच्छी तरह से प्याज टमाटर को पका लेना है यहाँ पे। तो आप देख सकते हो बहुत ही बढ़िया तरीके से हम पक चुके हैं हमारे प्याज टमाटर। लेकिन आपको इसको अभी नहीं पीसना है, आपको इसको ठंडा होने देना है। और ये ठंडा हो जाएगा, उसके बाद ही हम इसको मिक्सी में पीस लेंगे। गरम गरम बिल्कुल भी नहीं पीसे। इस बात का खास ध्यान रखें आप यहाँ पे। आप देख सकते हो अब ठंडा हो चुका है ये। अब हम एक मिक्सी के जार के अंदर डाल देंगे और इसको पीस लेंगे। तो मैंने यहाँ पे मिक्सी के जार के अंदर डाल दिया है। अब आपको यहाँ पे दरदरा ही रखना है, आपको बारीक नहीं पीसना, इस बात का खास ध्यान रखें, तभी चटनी बहुत टेस्टी लगेगी आपको। तो आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे कितना दरदरा रखा है, बिल्कुल बारीक नहीं करना है। बारीक करोगे तो ये अच्छी नहीं लगेगी आपको। यहाँ पे मैंने अदरक को काट लिया है छोटे छोटे हिस्सों में और यहाँ पे मैंने पाँच छः लहसुन की कलियाँ ले ली थी, इसको भी मैंने काट लिया है। अब हम एक कढ़ाई ले लेंगे, इसके अंदर हम ऑयल डाल देंगे और हम अदरक डाल देंगे और लहसुन डाल देंगे। आप यहाँ तड़का दोबारा बनाओ तो ज़रूर अदरक लहसुन डालो, जो बहुत ही टेस्टी लगता है इस चटनी में। अब मैं इसके ऊपर से जो हमने बनाए थे प्याज टमाटर की चटनी पीस के रखी थी, वो डाल देंगे। इसको हमें ज़्यादा नहीं पकाना है। मैं ऊपर से भी एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर डाल दूँगी, क्योंकि ये मुझे कम तीखी लग रही थी। अब मैं थोड़ा सा नमक डाल रही हूँ, मुझे नमक कम लग रहा था यहाँ पे। तो ये वाली चटनी हमें ज़्यादा नहीं पकानी है, क्योंकि हमने आगे भी पकाई हुई है ये वाली चटनी। और आप देख सकते हो तुरंत ही ये कितनी बढ़िया से पक चुकी है। तो हमारी ये दोनों तरह की चटनियाँ बनके तैयार है। बहुत ही स्वादिष्ट लगती है इडली के साथ ये दो वाली चटनी ज़रूर ट्राई कीजिए। वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए।